कहते हैं कि हुनर किसी परीचे का मोहताज नहीं होता यूपी के एक कारपेंटर ने इसी कहावत को सिद्ध साबत कर दिया है कारपेंटर सलमान ने नैनो कार को सड़क पर चलने वाले हेलिकॉप्टर में बदल दिया है अब जसकी चर्चा हर तरफ हो रही है सलमान आजमगर लाल गंज तहसील का रहने वाला है सलमान ने अपनी नैनो कार को हेलिकॉप्टर की शकल दे दी है जो फर्राटे से सड़क पर दोड रही है तो चलिए सलमान से ही जानते हैं कि उन्हें इसे बनाने का आईडिया कैसे आया कि यह है यह है जी रोड पर चलने वाली है धिर्टर रसार माट मैं तो यह यूटूबप एक वीडियो देखेते हैं विभार किसी बाइन ने हैं रेलिकाप्टर बनाते हैं उन्हों कर चलेंज किया जो बिहार किल सकते हैं और कोई नहीं कर सकता तो उनका चैलेंग मने एकस्ट किया मेरे पास भी नैनो कार गाड़ी थी और मैं दिमाग में बात रखा है कुछ अशा किया जाए कि अपने चिला अपने गाउं का नाम भी रोशन हो तो मैंने अपने गाड़ी पर काम करना शुरू किया चार महिने लगब है काफी मेनत किया सर रात के अंधेरे में इसमें लगी रंग विरंगी लाइटे और हेलिकॉप्टर जैसी दिखने वाली इस नैनो को लोग रुख कर देखने के लिए मजबूर हो ही जाते हैं अगर इसा अगर इस पे आएगी तो इससे बड़ी-ड़ी लेकर चलते हैं, काफी बड़ी-बड़ी लेकर चलते हैं उसमें भी आना चाहिए सा है, लेकिन हमें नहीं लगता है, आईसी कोई दिक्कत हो, और पलस ऐसे रोट पर माला गारी हमने, माला इसको रात में ही चलाएंगे, दिन में चलाएंगे, नहीं कि ट्रॉफिक जाम लगे, उससे अपने को भी दिक्कत होगा, रोट पर अगर सलमान और उसके भाई ने पराटे से दौरने वाले इस हलिकॉप्टर को मिल कर बनाया है, कारपेंटर पेशे से जुड़े सलमान की सड़को पर दौरने वाला हलिकॉप्टर की वज़ग से इलाके में खूब चर चाहिए और इसे देखने के लिए भीर भी जुटती है